जैविम एक मेहत्तपूर्ण विशे को लेके अचानक से मुझे लाईव आना पड़ा और मैंने सूचना पेचर डलवा दी थे कि आपको पता लग जाए कि मैं लाईव बहुजन समाज में जन में सभी संतों गुरुवों महापुर्शों को नमन करते हुए और जो नायक महानाइका ही हुए है बहुजन समाज की उनको भी नमन करते हुए आज मैं नायक नायकाव महापुर्शों का नाम इसले नहीं ले पाऊंगा क्योंकि आज बड़ी तकलीफ में हूँ और तकलीफ आपसे बया करनी पड़ेगी रात को इतनी देर रात आपसे बात इसलिए करनी पड़ रही है कि कल तक चीजे खराब ना हो जाए इसलिए आपसे बात करनी पड़ रही है तो मैं चंशेखर राजाद अपने आपको उसम्म में बड़ा बहादूर खुज को समझता हूँ और मैं समझता हूँ कि भी मार्मी भी बहुत ताकतवर है बादूर लोग की एक संगठन टीम है कभी कभी सिस्टम जो है एसाज कराता कि नहीं हम बहादूर नहीं है और सविधान और ये लोकतंत्र कानून विवर्ष्था इस सब कहने की बाते गुलाम भारत में जो वंचितवर के लोगों सेहना पड़ा आजाद भारत में भी वो सेहना पड़ रहा है जो पिक्चरों हमने कभी देखा था कि कोई ताकत और आदमी किसी गरीब की कानियों में अगर आप देखाओ गरीब की बेटी को उठा ले जाता है परिवार ठाने के चक्कर लगाता है न्याय की गोहार लगाता है कोई कारवाई नहीं हो तिस सब लोग मिलके परिवार को ही दबाने का काम करते हैं पिर परिवार टूड़ जाता है पता रखता है कि बच्ची के जो पीडिता की माँ थी उसने उसको उसकी तब वो उसकी डैथ हो जाती है पिता अपने आप सुसाइट कर लेता हैं बहुत सारी ऐसी कहानिया पिक्चरों में आप लोगों ने सुनी होगी देखी होगी मैंने जरीए जिन लोगों तक संदेश मौचाना उन तक भी पहुंच जाएगा कहानी सुनाता हूं कहानियों का दोर चल रहा है न तो कहानी आपको सुनाता हूं हुआ क्या है एक पत्र भी है उसको भी सुनाऊंगा गटना है आठ बारा दो जार इकिस की आठ दिसंबर दो जार इकिस उन्नाव जिले में एक बेटी है और मर्तिका हो चुकिये 22 वर्सी है कालपिनिक नाम आप कुछ भी ले ले उसको एक ताकतवर उन्नाओं के पूर एक पार्टी के राज्यमंत्री उनके बेटे है रजोल सिंग और उनकुमार सिंग और रजोल सिंग अब वो उसको ले जाते है उठा का घटना कब किये 8 12 2021 दूथरी खबर के अनुसार 10 जनवरी को यानि कि एक महिना दो दिन के बाद एफ आ यार हुई है रजोल सिंग जी के खिलाफ रजोल सिंग बड़े मंतर जी के बेटे हैं बाहु बली मंतर जी अब तो साध नहीं रहें उनके बेटे हैं बनाट ताकत और आदमी हैं एक महिना दो दिन बाद गुम्सुद्गी की रिपोर्ट हुई है दस जन्वरी को लगबग 62 दिन बाद आज उस बेटी का सव मिला है लगबग 3 बज़े के कहने को ज्यादा कुछ नहीं है हमने हात्रस देखा उन्नाओ देखा प्रयागराज देखा आगरा देखा चुनाओ समर चल रहा है लोगों के लिए चुनाओ का समर है वोटो का नफा नुक्सान है यही हमसे नहीं आता है चंशे का राजाद से यही नहीं नहीं आता है ना चुनावी नफ़ा नुक्सान ना वो उसको देखना चाहते ना उसको दिखाई देता है बहुजन आंदोलन के सिफाई हैं बहनों की सम्मान सुरक्षा की गारंटी लेके घूमते हैं कहानी का कुछ और हिस्सा भी बताऊंगा अब कहानी को डिटेल में थोड़ा बताता हूं आठ दिसंबर को बच्ची को अगवार किया गया माना हाथ पैर जो है मारती रही चपल घिसकी उसकी जाजा के थाने में मुकदमा दर्ज हो जाए को जानकारी मिल जाए नहीं मिली दस जन्वरी को मुकदमा दर्ज हो ऑप क्यों दर्ज हुआ क्यों कि पीडिता की मा उत्तर प्रदेश के पूर मुख्यमंतर के घर गई मिलने के लिए और उसने प्रयास किया कि वो बेटी मिल जाए नेता जी के गनर्स वगेरा में नहीं मिलने दिया गया बकॉल पीडिता के जो माँ है उनके रोने बताया तो उन्होंने लखनव में आत्मत्या करने का प्रयास किया अकबार की खबर कहती है पीडिता की माने का है आत्मत्या कोसिस ना करती दब जाता मामला यह एक फरिवरी को छपावा है यानि के दस जन्वरी के बाद भी दस जन्वरी को रिपोर्ट तो दर्जू ने कि उसके बाद कोई कारवाई नहीं हुई है आठ दिसंबर दस जन्वरी एक फरिवरी के लगबग यानि के लगबग 31 जन्वरी के लगब 30 जन्वरी करीब उन्होंने परियास किया होगा तब एक फरिवरी को ख़बर चपिए अब उनकी माता जी का पत्र है जो मेरे पास है यहां इस फॉन में यह आप सब लोग को सुनना चाहिए उन्होंने क्या लिखा है यह बड़ी इंट्रेस्टिंग कहानी है आपको खूब आनद आएगा क्योंकि आप आनदी तो हैं और आनद आपको पेश करते हैं अस्पेशली सोशित वर्के लोग के लिए दलित होना सबसे बड़ी सजा है इस देश में मेरी पुत्री उम्र बाइस वर्स लगबक को दिनाग आट बारा दोजार इकिस को उन्नाओ जिले के बाहुबली एवम किसी पार्टी के राज्य मंतरी फते बाहदुर सिंग के पुत्र अरुण कुमार सिंग उस रजोल सिंग के दोवारा अगुआ कर लिया गया मैं रोज नाक रगड़कर अपनी पुत्री वापस मांगती हूँ तो रोज यही कहते हैं कि तेरी पुत्री से अभी मेरा मन नहीं भरा है कुछ दिन में मन भर जाएगा वापस कर दूगा तेरी बेटी बहुत मस्त है बाद मैं लोटा दूगा मेरी सुनवाई थाना पुलिसेम जिला के आला दिकारे द्वारा नहीं की जा रही है मुझे डरे कि मेरी बेटिक साथ के इन्होनी नहीं हो जाए मैं गरीब दलित मैला हूँ करपया आप सब लोग मेरी मदद कर एम पुत्री को इस वैसी दरिंदर से वापस करवाएं एक मा ये पत्र लिखती है और रजोल साब को का मन नहीं भराया हुए तो रजोल जी को उस बेटिक में बड़ी इच्छा है उनमें बड़ा जो आनन्द है तो वो कह रहे हैं कि वो बड़ी मस्त है जब उनका मन भर जाएगा वो भेज देंगे अब ये बेटी आज इसकी डेट वोड़ी मिली है वह इस दुनिया में नहीं है जब मुझे पता रहा का बड़ी तकलीफ हुए मैं उसके चिता के बात की चिता पोस्तमार्टम चाहते हैं पैनल के दुवारा पुलिस अपनी जांच कर रही है कौन जमेदार है रजोल सिंग उसके साथ थी या पुलिस या हम सब लोग कौन जमेदार है यह जो सिस्टम है इसमें जो कानुप रवस्ता है उसके लिए कौन जमेदार है क्या वो एसाई जो जांच कर रहे थे जिन्होंने एक महिने तक रिपोर्ट में लिखी वो एसचो जिनके आँखों के सामने होता रहा वो सीयो जिनके जानकारी में सब होता जमेदार है क्या अगर पहले दिन रिपोर्ट लिखके रजोल सिंग बुलाया गया होता उससे बेटी का पता किया था उसकी बेटी की जान बच जाती कैसे पाली होगी उन्होंने भूके पैसे रहके गुले सुखे में रखके उसकी माने क्या-क्या सपने देखे होंगे रजोल साब को कमन नहीं भरा है जो लोग टिपणियां करते हैं कि चंशेकर तो मुकदमे करवा देते हैं चंशेकर तो तो मैं आपसे पूछ रहा हूं यार एक महिना रिपोर्ट दर्ज नहीं हुई है एक महिने के बाद एक और महिना हो गया कोई कारवाई नहीं हुई है लड़की की मा नियाएं के लिए आत्मत्या वेरे मुकदमे उनसे तो अच्छे है यार वो उसकी मा भी मरना चाहती है क्या बेहनों के समान के लिए चूडिया बेहन के घर बैठ जाएं फिर आज उस बच्चे की लहास मिली है मैं क्या करूँ राजनीती क्रूप से अपना काम करता रहूं या उनकी मदद करूँ फैटला आप दीजे देखें मैं राजनीती को डॉक्टर मेटकर कहके गए मैं मानता हूँ उसमे ताकत है ताकत के सत्ता के देखें हुआ यह बीजे पी का राम राज्य है जिसमें पिक्चरों जैसे काहनिया होती है पुलीस नत्मस त्क होती है नेताओं के चोख़त पे पुलीस खाकी की जो है वो दम तोड़ देती है रिपोर्ट में लिखती है यही अगर करने वाला कोई दरिश समाज के वेक्ति होता तो क्या होता अरुन वालमी की अपकर आपको यादो लोहा मंडी आगरा पच्छिस लाग के चोरी के आरोप में चालिश हो गिरबतार किया गया तीस दिन की जच्चा थी उसकी पत्री अरुन की पीट-पीट के हस्ताय क कर वा देते हैं सर आप मुझे बताओ कानून व्यवस्ता कहां कि यू नया नहीं हुआ अगर कानून व्यवस्ता है सविधान है तो क्यों परिवार के साथ नयाए नहीं वाप्यूंस बेटी की जान गई बार और यह सिस्टम और यह नेता क्या कर रहे हैं कि क्या आज भी हम सब्सक्राइब के लिए हमें अंदोलन करने पड़ेंगे उसके अवज हमारे मुकर्ण मुकद्वे होंगे हुआ है और अभी मेरी महां कि हमारे जिलाद्स से बात अंद और कहना है पोलिस उनको डूट रही है पोलिस नोंके परिवार को परिशान कर रही है। प या उस उस परिवार की जो मीदें उस उस परिवार ने अभी एक वीडियो में कहा कि हम अपने बेटे चंशेकर से कहते हैं कि वो आखे हमें नियाय दिलाए पूलिस और परसासन के लोग कहते हैं कि आप मत आईए वरना तो महौल खराव हो जाएगा अ उन्मावाप से कैसे आख मिलाएं सर वजाई उसकी मां ठाने के चैरी के चक्कर काटते रही आदिकारे के चक्कर काटते रही बड़ी मुस्किल से एसस्पी साब से मुलाकात हुई तब जाके जांच वाचा आगे बड़ी एक दो तिन करेक्टर हैं उसमें इनके बारे मैं भी आपको बता दूँ जानना चाहिए आपको वो उस घटना की जांच करने वाले दरोगा जी जिनके पास बेटी की मां जाके तहरीर देती रही प्लेम नाराण दिक से जी उस थाने के इंचार्ज अखलेस पांडे जी सब जी वाले मानने लोग हैं और करपा संकर जी सियो साब जब आरोपी को इतनी खुली छूट हो जब कानून व्यवस्ता सत्ता क्या कर नत्मस्तक हो जाए ताकतवा लोग के नत्मस्त तो मेरे जैसा व्यक्ति क्या करें इस सत्ता के दम पर हमारे लोग का दमन किया जा रहा है देखिए मैं फिर कह रहा हूं मेरे लिए राइनिटी सेकिल ओक्स वे फस्ट है जिससे उस सियों के खिलाब उस दरुगा खिलाब कि सेक्षन फॉर का मुकदमा दर जो उन्होंने नियाय को भाधित किया उस बच्ची की हत्या के दोसी जितना वह रजौल सी में उतने यह लोग भी अगर यह समय पर काम किये होते हैं इन्होंने अपनी ड्यूटी को रिस्पॉंस्ब राज्जे से हमें बचाएं और उस सेचो को उस दरुगा को स्वियों खिलाब मुकदमा दरज करें मैं हंगावा नहीं चाहता हूं लेकिन अपनी बेहन के केसमीता उसके सम्मान के साथ खिलवाड भी नहीं होने दूगा मुझे नियाय चाहिए मैं दो दिन का समय सुनिष्चित करता हूं ये दो दिन में परसासन पुलिस को देता हूं कि वो सुनिष्चित करें कि नियाय संभव हो मुख्यमंत्र जी को देता हूँ आदर्णी मुख्यमंत्र जी जिनको सिरफ चुनाव लड़ना है सत्ता गद रुपयोग करना है उनको देता हूँ कि आप खैर खबर ले दो दिन आपके तीसरा दिन मेरा दो दिन में मैं मेरी राइनीती यही कि जब किसी को जुरुत हो मेरी मैं खड़ा हूँगा वहाँ मैं उस मां को उस पिता को पेटा बनके उनकी मदद करूँगा उनका विश्वास को मजबूत करूँगा उनको नियाद दिलाँगा जबकि यह होना नहीं चाहे था देखे ना किसने स्टोरी है ताकत और व्यक्ति गरीब की बेटी को उठा ले जाता है वो उसको उसकी मां को कहता है मेरा मन नहीं बराया जब मन भरेगा भेद दूगा तेरी बेटी मस्त है एक ऐसी कहानी मैं आजमगड में सुनी थी इसमें एक सियो साब कहें कि छोटी जात में लो है नेताओ को चुनाओ लड़ने हैं नेताओ के लिए चुनाओ महले मेरे नीए कोई महावल नहीं मुझे सिर्फ यही आता है दो दिन कप्तान साब टीम साब मैं आपको देता हूं पीत्रा दिन मैं आपको नहीं दूँगा मेरी नफा नुकसानों चुनाओी मेरा समय कप पर वो जाए लेकिन आज उस परिवार को मेरी ज़रुत है उनकी मांगों को मानी नियाए दीजिए इसकी सीबिया जांच कराईए उस दरोगा इंस्पेक्टर सीयो के खिलाब मुकदमा दर्ज कीजिए अगर आप ऐसा नहीं कर मैं उस मा के आसु पूछने उस पिता के आसु पूछने उस बहन को नियाए दिलाने के लिए जाओंगा मैं बात आपको इसलिए बता रहा हूं लाइव आने का मकसद यह था कि मुझे खबर यह है कि पुलिस जबरस्ति जो है पोस्ट मार्टम करा सकती है जैसे हात्रस में करा था पुलिस जो है जबरन जो है पोस्ट मार्टम कराके और अंकिम संसकार करा सकती है पुलिस परिवार को डुरा सकती है धमका सकती है किसी तरह से तोड़ने का प्रयास कर सकती है तो मैं बस आपके बता रहा हाँ जोड़के कि अभी उसका भाई चंशे कर आजा जिंदा है अभी भी मार्मी आजा समाज पार्टी है अभी उस मां का बेटा जिंदा है अभी उस पिता का बेटा जिं आजाद भारत पिक्चरों जैसे स्टॉरिया देखने को मिल रही है यह है रामराज उत्तर प्रदेश की सरकार का कानून नवस्था यह है बड़े-बड़े नेताओं के आगे सत्ता खाकी का दमन खाकी का गुटना टेक रवईया मैंने पहले भी कहा अगर यह किसी सोशित विडियो द्वारा किया गया होता तो उसके परिवार के खाल खीच के फूस भर देती पुलिस उसका मकान गर जाता बुल्डोजर गर जाता मैं भी देखना जाता हूँ बाबाजी का बुल्डोजर चलेगा नहीं चलेगा मुलाकाथ होती तेरा तर्फ को नो मैं आप से परसासन के लोगों को मेरे जलाद धिक्स को और वहां की टीम को टुराना बंद कीजिए अपना काम कीजिए आप अच्छा काम करेंगे उसाइद अच्छा काम करने दिखांग साइद मैं ना हूँ लेकिन अगर आप राउपी को बचाने का प्रयास करेंगे तो फिर मैं भी होंगा और आपना सामना भी होगा मैं सरवेदानी ग्रूप से लड़ता हूं और परसासन पर वरोसा करता हूं और यह समझता हूं कुछ लोग तो ऐसे हैं जो बिके नहीं जिनका जमीर जिन्दा है है कि आप सब कि आपने में बहन बेट या अगर बेंड़ेंगे साथ इस तरह से हरत्य होंगी उनके सरीर को इस तरह दोरा गुण्डों दोरा नोचा जायेगा तो कौन बहन बीटी सेफ रहेगी मैं भक्तों से भी कहना चाहता हूं कैसे मिलेगा नियाए भाई मांगने से या अंतिजार करने से कहना आसान है कभी भी मेरमी के लोग जिंदगी जी के देखिए तो ऐसास हो जाए साहिब कि वो अपनी परवा नहीं करते वो अपने समाज की परवा करते उनके लिए जेल जाते हैं मुकद में जहिलते हैं, आपको सिर्फ चुनाओ लड़ना होता, आपके नेताओं सिर्फ चुनाओ लड़ना होता, उनको सिर्फ चुनाओ में समाज याद आता है, बाकी पास साल नहीं यादाता है, मैं आपको कुछ नहीं कहना चाहता हूँ, मैं आपको कुछ नहीं कहना चाह रहे था कि अब यह होना नहीं चाहिता है कि यह अभी भी हो रहा है मेरा परसासन से आखरी दारी निवेदन है इसको आप याद कर लें परिवार जो चाहता है उसकी पैनल दुवारा वीडियोग्राफी में पोस्मार्टम हो उसमें जो लोग इन्वाल है उसकी सीवेज जाच क के उनके उपर उसकी पूरी जो जो लोग उसमें सामिले सप्पे करवाई हो उस दरोगा जिसने नियाय को परभावित किया उस एस एच्चों कि खिलाब मुकदमा दर्जा और एक और बात अगर उसकी मां भी जिसमें आत्मत्ते पर वो भी मर जाती तो सायथ मामला दबी जा जैवीन जैभारत मैंने आप सब को इसके बताए कि पूरे देश में पूरे दुनिया में पता लगे कि आज भी जहां बात करते हैं कि चार बार मुक्ष मंत्री पांच बार मुक्ष मंत्री आज भी यह हालात हैं यह अब चलेगा नहीं सबकार निया संगत कारवाई करें अरोप्यों का संडक्षन करना बंद करें दो दिन का समय आपका है तीसे दिन का मेरा जैवीन जैभारत मैं अपनी बहन को निया जिलाने के लिए किसी ब्यास्ता गोज़र सकता हूं याद अखिए